Hey all and good evening to everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Himani Joshi from Haldwani, Uttarakhand. बहुत सारे क्वेश्चन थे और एडमिशन के रिगार्डिंग, फीस स्ट्रक्चर के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर मैं उन्हीं सब क्वेश्चन का आपको आंसर करने वाली हूँ। तो please don't skip the video, video के साथ बने रहिएगा। ओके, देन फर्स्ट क्वेश्चन है, दी हम लोग अपना मेडिकल सर्टिफिकेट प्राइवेट से बना सकते हैं क्या, या फिर हम अपने घर से बनाकर ले जा सकते हैं? ठीक है, आ, मतलब पहले मैं आपको बता दूं, जो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है वो सिर्फ गवर्नमेंट का ही अप्लाई होता है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल का ही होता है, वो प्राइवेट हॉस्पिटल का नहीं होता है अप्लाई। अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल बना के लेके जाते हो तो वो आपका खारिज कर दिया जाता है, बिल्कुल ही कैंसिल कर दिया जाता है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल का भी या तो डिस्ट्रिक्ट या फिर बेस हॉस्पिटल इनका ही चलता है, जो प्रॉपर सरकारी होते हैं। अर्ध कुछ कुछ हॉस्पिटल अर्ध सरकारी होते हैं ना, उनका भी नहीं चलता है, ठीक है। और मैं आपसे यही बोलूँगी, ये बहुत ज़्यादा अच्छा होगा कि आप अपना मेडिकल सर्टिफिकेट वहीं जाकर बनाएं जहां आप एडमिशन लेने जा रहे हैं उस सिटी में, क्योंकि कुछ कुछ कॉलेज की पॉलिसी ऐसी होती है वो उसी का अपना मेडिकल सर्टिफिकेट को एप्लीकेबल मांग मानते हैं जो उनके सिटी के आसपास पूरा प्रॉपर गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो। हो सकता है कि अगर आप अपने घर से बनाकर लेकर जा रहे हो तो वो आपका कैंसिल कर दें या फिर अप्लाई ना करें। तो मैं आपसे यही बोलूँगी कि प्लीज़ आप ऐसा करो कि जब आप एडमिशन लेने जाओ ना, जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है, आप जिस सिटी में जा रहे हो वहीं जाके आप मेडिकल सर्टिफिकेट बनाओ, प्रेफर करो तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए, आपका समय भी बचेगा। कुछ नहीं करना होता है, बच्चे बहुत ज़्यादा मतलब इस इसके बारे में कंफ्यूज हो रहे हैं कि मैं बहुत काम करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको बस एक ओपीडी की पर्ची कटवानी पड़ती है, उसके बाद आपको एक आइज़ वाले, नोज़ या माउथ, ऐसे 3 से 4 डॉक्टर के पास रेफ़र किया जाता है दिखाने के लिए। वो आपको लिख देते हैं कि आप मेडिकली फिट हो करके, उसके बाद फिर आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बन जाता है। ज़्यादा अगर बहुत ज़्यादा रश ना हो, ज़्यादा भीड़ ना हो, तो आपका एक आध घंटे में ये सब प्रोसेस पूरी कंप्लीट हो जाती है। तो प्लीज़ इतना पैनिक मत करिए, वहीं जाके बनवाइए जहाँ आपको कॉलेज अलॉट हुआ है, ये आपके लिए अच्छा होगा। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन था बच्चों का कि दी paramedical में मैं आपको बता दूं, paramedical एक ऐसा कोर्स है जहां पर बहुत सारे कॉलेजेस में हॉस्टल नहीं है। कुछ कुछ कॉलेज तो ऐसे हैं जहां गर्ल्स के लिए हॉस्टल है, बट कुछ कुछ कॉलेज अभी भी ऐसे हैं जहां गर्ल्स और बॉयज़ paramedical में दोनों के लिए ही हॉस्टल नहीं है। तो आपको बाहर रेंट पे रहना पड़ता है, अपने लिए एक रूम लेना पड़ता है, वहाँ पर सारी अपने लिए जो आपका असेंशियल थिंग्स है उनको अरेंज करना पड़ता है, फिर आपको पढ़ने पढ़ाई करने जाना पड़ता है। तो मैं आपको बता दूँ, जिस जिसके paramedical में बहुत कम जगह हॉस्टल है, तो उसमें इतना पैनिक करने की बात नहीं है। मोस्टली जो कॉलेजेस चाहे देहरादून हो, हरिद्वार हो, ऐसे हैं जहाँ paramedical में आपको क्या मिलेगा, हॉस्टल की फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी। तो मैं आपको ऑलरेडी पहले ही बता दूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको प्राइवेट, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस क्या होगी। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से bsc nursing करना चाहते हो, anm gnm करना चाहते हो या फिर paramedical का कोर्स करना चाहते हो, तो आपकी जो फ़ीस होती है वो 1 लाख, 1.5 लाख या 2 लाख इतने तक पहुंच ही जाती है, इससे नीचे नहीं लगती है। 1 लाख से ऊपर ऊपर ही आपकी क्या लगती है, फ़ीस लगती है, चाहे आप कोई सा भी कोर्स करो। और ये फ़ीस मैं आपको ईयरली बता रही हूँ, पूरे साल भर की फ़ीस मैं आपको यहाँ पर कैलकुलेट कर कर बता रही हूँ, ठीक है।
उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन है दी सेकंड counseling की डेट क्या है। जो सेकंड counseling होगी अभी तक उसके सेकंड counseling के रिगार्डिंग अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, ठीक है, कि कब होगी कैसे होगी, कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। सेकंड counseling के, के लिए आपको वेट करना पड़ेगा फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर का। हो सकता है, ये भी मैं अपने एक अनुमान से बोलूँ, क्या पता तब तक कोई एक डेट आ जाए पर्टिकुलर कि आपकी counseling स्टार्ट कब से होगी, बट अभी इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल ऑफिशियल अपडेट नहीं है, तो अभी मैं आपको कुछ नहीं बता सकती, ठीक है। तो यही कुछ क्वेश्चंस के आंसर मुझे आपको देने थे और समझाना था कि कैसे कैसे क्या क्या करना है। I hope आपको ये वीडियो थोड़ी हेल्पफुल लगी होगी। और जो आपका ड्राफ्ट बनता है, डिमांड ड्राफ्ट जो भी ये बनता है, वो आपका जब आप लोग पैसे निकालते हैं, कैश लेकर जाओगे और बैंक में दोगे, तब आपका वो डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, ठीक है। तो ये भी आपका वहीं बनेगा, आ, मतलब जब आप आ, जिस सिटी में आप जाओगे एडमिशन लेने, वहाँ पर आपका ये क्या बनेगा, ड्राफ्ट बन जाएगा, ठीक है। आपको कैश लेकर जाना पड़ेगा, चाहे जितनी आपकी एडमिशन फीस है उतना कैश लेकर जाओ, ईजिली बैंक में दो, आपका ड्राफ्ट यहाँ पर बन जाएगा। एफिडेविट की जो आ, समस्या थी वो मैंने आपको बता दी थी कि वो कै, कैसे आपका बनना है, तहसील वगैरह से आपका बनना है। तो इसमें इतना पैनिक मत लीजिए, जहाँ आप लोग एडमिशन कराने जा रहे हो वहाँ आपको पूरी हेल्प दे करते हैं वो लोग, और आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरह बना के आपको मतलब टाइम भी देते हैं और आपको थोड़ा अरेंज करने के लिए थोड़ा हेल्पफुल भी होते हैं। तो इतना पैनिक मत होइए, अपने जो जो आप डॉक्यूमेंट्स घर पे इकट्ठा कर सकते हैं उनको इकट्ठा करके लेकर जाइए और अपना एडमिशन कराइए। फिर कुछ प्रॉब्लम होती है तो मेरे से यहाँ कमेंट सेक्शन में पूछिए। कल मैं लाइव आऊँगी, लाइव की टाइमिंग में कल मॉर्निंग में मेंशन कर दूँगी। तो ऐसे चैनल के साथ बने रहिए एंड लव you all.